बुरी फिल्म कैसे बनाए के पहले एपिसोड में हमने बात की थी कि बुरी फिल्म बनाने के लिए सबसे ज़रूरी इंग्रेडिएंट है एक सड़ी गली कहानी। लेकिन अगर कहीं गलती से आपको अच्छी स्टोरी मिल भी जाए तो भी आपको हतोत्साहित होने की ज़रूरत नहीं। आपको ज़िंदगी और फिल्म गुड़ गोबर करने के अनंत मौके देती है। अवसर बेशक एक दरवाज़ा खटखटाए, लेकिन दुर्भाग्य आपका दरवाज़ा तब तक भड़बड़ाता रहेगा जब तक कि आप दरवाज़ा खोल ना दें। तो यूं बुरी फिल्म कैसे बनाए के दूसरे एपिसोड में हम film Kashi in search of Ganga की केस स्टडी करेंगे और इसके निर्देशक Dhirj kumar से सीखेंगे इस कला के कुछ और गुर। नमस्कार, मेरा नाम है दर्पण और आप देख रहे हैं The Lallantop Review. Kashi अपने परिवार के साथ रहता है। परिवार में हैं उसके माँ, पिताजी और उसकी बहन गंगा। उसकी बहन गंगा एक दिन सरस्वती हो जाती है, मने गायब हो जाती है। उसकी खोज में लग जाते हैं काशी और देवीना। कुछ लोगों का मत है कि वो यानी गंगा नाम की कोई लड़की है ही नहीं। कुछ लोगों का मत है कि वो है। कुछ लोगों का मत है कि वो थी पर अब नहीं है। इस दौरान दर्शकों का मत यह है कि हम यहाँ क्यों हैं। बहरहाल कई ट्विस्ट्स और टर्न्स के बाद फिल्म कभी लगे रहो मुन्ना भाई हो जाती है, कभी डेविड फिंचर की फाइट क्लब हो जाती है और अंत तक आते आते इतनी ज़्यादा तेरे नाम हो जाती है कि खुद एक कैरेक्टर इस बात को स्वीकार करते हुए काशी से कहता है कि तू तो तेरे नाम का सलमान खान हो गया। फिल्म में लॉजिक का ठीक उतना उपयोग किया गया है जितना किसी डिश में नमक का उपयोग किया जाता है, I mean किसी स्वीट डिश में। यानी इस फिल्म को देखने के बाद रोहित शेट्टी ना सिर्फ लॉजिकल बल्कि न्यूटन और आइंस्टीन समतुल्य लगने लगेंगे। जो टर्म क्रिकेट में यूज़ किया जाता है वो आज इस फिल्म के लिए यूज़ करना चाहूँगा। फिल्म ऑन पेपर एक्सेप्शनल लगती है, माने अगर आप टॉप क्लास एक्टर हैं और आपके पास डेट्स की कमी है तो भी शायद आप इसकी कहानी सुनकर इस फिल्म को एक्सेप्ट कर लें। लेकिन फिर सवाल उठता है कि Kashi in search of Ganga में सलमान खान क्यों नहीं है, शाहरुख खान क्यों नहीं है? इसलिए क्योंकि फिल्म के डायरेक्टर Dhirj kumar या स्टोरी राइटर मनीष किशोर ने उन स्टार्स को भी ठीक वैसे ही स्टोरी नरेट की होगी शायद जैसे हम दर्शकों को की है। यानी कि झोल कहानी में नहीं, झोल है उस कहानी से बने स्क्रीन प्ले में, उसके ट्रीटमेंट में। Sharman joshi काशी चौधरी बने हैं और चिल्लाने को एक्टिंग समझ बैठे हैं, जबकि उनकी आंखों में आंसू निकलते हैं तो लगता है कि अब कहेंगे जहाँ पना तुसी ग्रेट हो, तोहफा कबूल करो। बाकी Aishwarya Devan से लेकर सभी एक्टर्स की बात ना की जाए तो बेहतर। Govind Namdev अच्छे एक्टर हैं, लेकिन इस फिल्म में उनके डायलॉग डिलीवरी का पेस देखकर लगता है कि शायद इस फिल्म की शूटिंग के बाद उन्हें तुरंत बड़े बजट की फिल्म देखने जाना है। पारितोष, क्रांति, अखिलेंद्र, मनोज फावा सबको ही इस मूवी को अपनी मेमोरी से इरेज कर देना चाहिए। उन्होंने कोई ऐसी फिल्म की ही नहीं। एक्टर्स बनारस की भाषा बोलते बोलते उन सारे शहरों की भाषा बोलने लगते हैं जहां जहां से गंगा गुजरती है। लिरिक्स राइटर के रूप में केवल रावण अपना प्रभाव छोड़ते हैं अपने शिव तांडव स्रोत के चलते। उनके द्वारा कृत शिव तांडव स्रोत बैकग्राउंड स्कोर की तरह भी यूज हुआ है। होने को उन्हें कहीं भी इस गीत का क्रेडिट नहीं दिया गया है। म्यूजिक के बारे में यही कहना होगा कि बोर करती मूवी तक में गीत एक व्यवधान की तरह आते हैं, गोया गड्ढों वाली सड़क में स्पीड ब्रेकर। जहां ज़्यादा बिल्लियां होती हैं वहां चूहे नहीं मरते। इस फिल्म के म्यूजिक एल्बम में 4 म्यूजिक डायरेक्टर, 2 लिरिक्स राइटर और एक दर्जन के लगभग गायक हैं। इन गायकों में मैंने कोरस गाने वालों को नहीं गिना है। फिल्म की कहानी में जो ट्विस्ट हैं सो हैं, लेकिन फिल्म में 3 और चीज़ें अचानक ट्विस्ट लेती है। पहला, एक भक्ति गीत जो अचानक होली और चोली वाले गीत में बदल जाता है। दूसरा, स्क्रीन प्ले जो अचानक लव स्टोरी से फैमिली ड्रामा और उससे भी अचानक कोर्ट रूम ड्रामा और अंततः सस्पेंस और थ्रिलर में बदल जाता है। और तीसरा, Sharman Joshi का करियर जो ज़्यादातर कॉमेडी से भरे और हल्के फुल्के रोल से सीधे सुपर सीरियस काशी में बदल जाता है। फिल्म देखने जाएं या ना जाएं, इसके उत्तर में मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि आज एक समीक्षक के रूप में अपने कार्य पर कुछ कुछ वैसा ही गर्व हो रहा है जैसे किसी फायरमैन को होता है। वो जान पर खेलकर लोगों की जान बचाता है। हम ऐसी फिल्में देखकर आपका समय और आपके पैसे और आपके सेरेडॉन का खर्च बचाते हैं। मन कर रहा है कि मैं ये गाऊं, कर चले हम फिदा। बाकी आप समझदार हैं ही, और चूंकि आप समझदार हैं ही तो it goes without saying कि भविष्य में अपने धन और समय को बचाने के लिए और Lallantop review के YouTube notification पाने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, और अगर आप इसे FB में देख रहे हैं तो हमारा पेज लाइक करें। आप इन रिव्यूज़ और बाकी कई जानकारियों और ख़बरों के लिए हमारा ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। एंड्रॉयड स्मार्टफोन यूज़र इसे गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। और हाँ, जाते जाते ये बता जाऊं कि वो बुरी फिल्म कैसे बनाए वाली बात केवल एक ह्यूमर थी। Thank you.